अगला मेथड है हमारा पीरियोडिक मेथड। पीरियोडिक मेथड में क्या होता है कि हम सबसे पहले सारा स्टॉक को इकट्ठा कर लेते हैं, पहले हमारे पास रिसीव होगा, फिर उसको एक एक करके हम स्टेप बाय स्टेप इशू करते हैं। परपेचुअल में सेम डेट पे होता है, यहाँ पे ऐसा नहीं होगा, है बिल्कुल सेम कॉन्सेप्ट, बस हम क्या करेंगे इसमें ऐसा कोई स्पेसिफिक फॉर्मेट नहीं है। क्या कहता है क्वेश्चन में, अ कंपनी आपका स्टेट फर्स्ट जैन 2013 को started on purchase raw material 2013 में, इसने जनवरी में खरीदा, फिर फेब में खरीदा, देख रहे हो टाइम गैप देखो आप, इसके बाद फिर अप्रैल में खरीदता है ये, इसके बाद फिर जुलाई में खरीदता है, और ये फिर सितंबर में भी खरीदता है, फिर ये नवंबर में भी खरीदता है। अब वाइल प्रिपेयरिंग द अकाउंट 31 दिसंबर, जब ये 31 दिसंबर को हिसाब करने बैठा तो इसने क्या पाया, the company had 1300 KG raw material in its godown, यानी सर इसने 1300 इसके गोडाउन में है, तो मतलब बेचा कितना है कैलकुलेट करना पड़ेगा। वो मैं कैसे कैलकुलेट करेंगे वो भी देख लेंगे। Calculate value of closing stock of raw material at the end of the जो भी ईयर है, एज पर आपका first in first out, as per last in first out, as per weighted average. तो पहले मैं यहाँ पे फीफो का कर लेता हूं। सबसे पहले फीफो, बड़ा आसान है ये, अरे फीफो सबसे पहले जिस जिस डेट पे खरीदा ना वो डेट लिख लेंगे। इसका कॉलम बना देता हूं ताकि आसानी हो जाए आपको समझने में, वैसे कॉलम ना बनाओ तब भी चलेगा। ये डेट लिख देते हैं, यहां पे लिख देते हैं क्वांटिटी, यहां पे लिख देते हैं रेट, यहां पे लिख देते हैं टोटल। ठीक है, थोड़ा और गैप दे देते हैं। चलिए सर चलिए, ये रहा हमारा डेट, क्वांटिटी, रेट और ये टोटल। सबसे पहले इसने खरीदारी स्टार्ट करी कब से सर? इसने खरीदारी स्टार्ट करी कब से? जनवरी से। 2800 किलो सामान खरीदे हैं, अच्छा दो जनवरी, सेकेंड जैन, 800 किलो, किलो और यूनिट, यूनिट का मेजरमेंट तो सेम ही रहने वाला है। कितने रुपए के हिसाब से, तो कितने का सामान हो गया? 49। इसके बाद सारी खरीदारी कर रहा है, बेचने का तो पता ही नहीं किस दिन बेचा। फिर कब करा? फैब में 26, कितने रुपए किलो? फिफ्टी, अड़सठ हजार। अच्छा 400 भी है। इसके बाद कब खरीदा? 13 अप्रैल, कितने किलो? 59, 1 लाख। इसके बाद 10 जुलाई, 10 जुलाई कितने? 3000, रेट 168। इसके बाद सितंबर 18, कितने? 1500, रेट 90,000। इसके बाद 29 नवंबर 1000, रेट पैंसठ, पैंसठ हजार। चलिए इसके बाद खत्म, बस इतनी खरीदारी। अच्छा चलिए सर टोटल कर लेते हैं। देखिए बड़े ध्यान से देखिए, एक ही सवाल में ना सभी का आंसर दे सकते हैं। पहले क्वांटिटी टोटल कर लीजिए कितने हैं, टोटल क्वांटिटी देख लीजिए कितने हैं। 10,000 किलो सामान खरीदे। टोटल अमाउंट कर लीजिए, टोटल अमाउंट कर लीजिए कितने?
पांच लाख पांच सौ, ठीक है। ये हमने एक चार्ट बना लिया। अब हम पहले फीफो वाला आंसर देंगे, फिर लीफो वाला और फिर वेटेज, फटाफट से हो जाएगा ये, ज्यादा टाइम नहीं लगना। अब लेकिन सबसे पहले हमें ये कैलकुलेट करना पड़ेगा यहां कि भैया हमने सेल्स कितना किया। तो परचेज आपको पता है सर कि परचेज आपने एक लाख किलो खरीदे और आप बोल रहे हैं सर क्लोजिंग में हमारे पास है, कितना है क्लोजिंग में? तेरह सौ किलो। तो बाकी क्या हुए? क्या ये दस हजार, एक लाख गलत बताया, अच्छा हाँ दस हजार, सॉरी, दस हजार में से तेरह सौ क्लोजिंग है तो बचे कितने? ये क्या है हमारा सोल्ड। पहले तो आप ये देखिए सोल्ड मैंने कैसे निकाला, समझ में आना चाहिए। सोल्ड कैसे निकला है देख लीजिए आप। सीधी बात है भाई, दस हजार किलो थे, तेरह सौ बच गए तो बाकी बेच दिए होंगे, है ना। अब जो आपने सत्तासी बेचा है, अगर लीफो के हिसाब से बेचा होगा तो हमारा लीफो में सबसे पहले ये वाला बिकेगा, फिर ये, फिर ये, फिर ये, ऐसे चलेगा ना। अगर फीफो होगा तो पहले ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये। अगर वेटेज होगा तो एक रेट निकालेंगे और उसी से सबको सोल्ड आउट कर देंगे और जो बचेगा हमारा वो बचेगा क्लोजिंग स्टॉक। और हर क्वेश्चन में पूछा गया calculate the closing stock of raw material, ठीक है। एक ही बार मेहनत है इसमें, बाकी तो है नहीं। तो चलिए फटाफट से अब हम पहले कर लेते हैं सर, पहले कर लेते हैं फीफो। तो फीफो में हम सोल्ड करने जा रहे हैं, यानी इशू करने जा रहे हैं। यहां तारीख का कोई दिक्कत नहीं है। तो फीफो में सबसे पहले हजार यूनिट बेचेंगे, टोटल सतासी सौ बेचने हैं ना, पहले हजार बेचेंगे पैंसठ के भाव से, फिर पंद्रह सौ बेचेंगे साठ के भाव से, फिर तीन हजार बेचेंगे। हाँ अच्छा पहले FIFO, okay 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 okay, पहले पहले लीफो कर दें, नहीं ऐसे अच्छा नहीं लगेगा। चलिए पहले आ जाते हैं फटाफट, आठ सौ बासठ, बारह सौ सत्तावन, पच्चीस सौ फिफ्टी नाइन, पच्चीस सौ के बाद तीन हजार छप्पन। अब पंद्रह सौ तो नहीं बिक सकता क्योंकि यहां तक का आप हिसाब किताब लगाओगे तो कहीं ना कहीं हमें सतासी सौ तो बेचने हैं। तो यहां से यहां तक कितने हो गए हमारे पीछे सेवेंटी फाइव हंड्रेड, सेवेंटी फाइव में और कितना बेचें जो कि हमारा, तो अब इसमें से ना पंद्रह सौ नहीं बिकने वाले, सिर्फ बारह सौ बिकेंगे और वो भी साठ वाले। टोटल रेट की बात करें तो हमने तो पहले निकाल ही लिया, ये काम आसान हो गया ना।
बारह सौ, सर ये आ गया सेल्स का वैल्यू, इशू का वैल्यू कह लो, कितना आ गया वो देख लो। अब closing stock, sir closing stock जो बचेगा बताइए क्या बचेगा closing stock? Sir closing stock जो बचा होगा इसमें से बारह सौ ही गए ना, तो इसमें से कुछ बचे होंगे तीन सौ और ये पूरा, तो क्लोजिंग स्टॉक में बचेगा हमारा तीन सौ इंटू में साठ, अरे तो अलग अलग रेट है ना, एक हजार इंटू, वो तो शुरू में ही पता चल गया तेरह सौ ये रहा, तो ये आ गया अठारह सौ या अठारह हजार। इसका टोटल बताइए कितने, तीन सैंतीस और इसमें पैंसठ और अठारह एटी। देखिए सवाल क्या पूछता है, कहता है calculate the value of closing stock raw material at the end cost of sales according to, दो चीजें, तो कॉस्ट ऑफ सेल्स ये है और क्लोजिंग स्टॉक, दोनों बातें हमने बता दी इनको। चलिए अगला, चलिए अगले पॉइंट पे अब करते हैं जो आप उम्मीद और आप सोच रहे थे सर ये वाला कर दो, तो वही करते हैं जो आप सोच रहे थे। कौन सा? लीफो। अरे लीफो में आप सबसे पहले कौन सा बिकेगा हमारा, ये हजार इंटू में पैंसठ, फिर ये पंद्रह सौ इंटू में साठ, फिर ये तीन हजार इंटू में छप्पन, फिर ये पच्चीस सौ इंटू में छप्पन, नहीं उनसठ। इसके बाद अब आ जाते हैं ये बारह सौ है, ये पूरा बारह सौ तो नहीं कर सकते क्योंकि तेरह सौ का स्टॉक है हमारे पास, तो इसमें से सात सौ कितने जाएँगे, सात सौ। आप बाकी इनको ना प्लस करके हिसाब लगा सकते हो, तो सात सौ कितने वाले गए, सत्तावन। सब सबका रेट ले लेते हैं, पैंसठ हजार, पंद्रह इंटू छह नब्बे हजार, एक अड़सठ, एक सैंतालीस और सत्तावन को करो भाई, ये गुणा तो मुश्किल है। हाँ उनतालीस टोटल। अब तेरह सौ बचेंगे तो इसमें से बचेगा हमारा कितना, पांच सौ, ये क्लोजिंग स्टॉक है।
यहाँ क्लोजिंग स्टॉक सर 500 इंटू में 57 और 800 इंटू में बासठ, ये आ गया आठ सौ बासठ तो पता है, उनचास और ये 28, टोटल कर दो सबका। ये कौन सा चल रहा है? पीरियोडिक। अब देखा आपने पूरे एक साल तक काम किया, साल के एंड में काम कर रहा है ये देख, ये 66। भाई देखो ये जितने भी सवाल किए ये मैंने किए, आपने कुछ भी नहीं किया, तो ये सारे सवाल आपको दोबारा भी करना पड़ेगा, इस बात का ध्यान रखना, तो नहीं तो भूल जाओगे आप बहुत जल्दी। एवरेज वाला सबसे आसान है, एवरेज वाला सबसे आसान। सबसे पहले तो एवरेज रेट निकालना होगा, इसलिए मैंने एक कॉलम बना लिया कि रेट फट से निकल जाए। अब रेट जो इनके बीच में निकल के आएगा इसको इससे डिवाइड करेंगे, जो कि 58.85 आ गया, 58.85 आएगा ना, ये आ गया एवरेज रेट है, 78 आ रहा है ये, भाई गलत मत बताओ, 78। चलिए एवरेज, एवरेज में आपको पता है कितने यूनिट बेचे, रेट आपको पता है 58 पॉइंट, टोटल आ गया, फटाफट करो, रेट गलत है, कितना रेट आएगा? अच्छा 85, बस बस ध्यान दीजिए, बताइए बताइए मल्टीप्लाई करके फटाफट। अब एक सवाल बहुत वैलिड सवाल आया कि सर हमें एग्जाम में कैसे पता चलेगा कि ये परपेचुअल है क्या है, यहाँ पे भी तो वही शब्द लिखा है। भाई यहाँ पे आपको ना इशू कहीं भी नहीं दिखेगा, साल के लास्ट में बोल देगा इतना इशू किया इकट्ठा, तो आप समझ जाइएगा ये पीरियोडिक है। कितने आ गए? 11,000, यही ना। अब क्लोजिंग देखो, ये सबसे आसान, बताइए कितने, छिहत्तर हजार। सर ये हो गया पीरियोडिक। अभी तक हमने क्या करा एक बार फटाफट देखिए, ज्यादा कुछ किया नहीं है अभी तक हमने, सिर्फ और सिर्फ ये तो दो सिस्टम था, हमने क्या क्या देखा फटाफट देखिए। मटेरियल का सिस्टम बताया, यहाँ से आपको पता चला कि भैया रिसीव जब हमें मिलता है फैक्ट्री से, इशू जब हम गोडाउन को भेजते हैं, और बैलेंस का बात पता चला था। इसके बाद सर हमारे जो मेथड थे, इन तीनों मेथड के नाम और कुछ चीजें हमने देख ली। अब इसके बाद सवाल किया, बड़ा सिंपल सा सवाल था ये। इस सवाल को हमने टाइम ज्यादा लगाया है सिर्फ समझने के पर्पस के लिए, ठीक है। इसमें अब मान के चलो अब एक से दो घंटे की क्लास हुई है, मान लेते हैं दो घंटे की क्लास में आपके दस नंबर पक्के हो जाते हैं, <laughs> ढाई घंटे कहाँ हुए हैं, दस नंबर आपके क्या हो जाते हैं पक्के। इसमें से सवाल पूछा ही पूछा जाएगा, लेकिन आपको प्रैक्टिस करना होगा, नहीं तो वो फिर बात नहीं बनेगी। पहले हमने लीफो से करा, फिर फीफो से, नहीं पहले फीफो से, फिर लीफो से, फिर वेटेज। वेटेज के अंदर और लीफो फीफो में फर्क क्या है? लीफो और फीफो में ना आपका जब इशू होता है ना तब चेंज हो जाता है, जब इशू होता है तब चेंज होता है। लेकिन वेटेज के अंदर कहां फर्क पड़ता है, जब बैलेंस होता है ना, बैलेंस वहां पे चेंजेस हो जाता है। इसके बाद एक सवाल हमने और देखा जिसमें रिटर्न था और साथ के साथ आपका शॉर्टेज का भी पार्ट था। इसके बाद एक ये वाला भी रहता है, करेंगे अभी, चिंता मत करो। इसके बाद क्या था हमारा पीरियोडिक। पीरियोडिक वाले में क्या था सर, हम फटाफट फटाफट परचेज करते जाएंगे और लास्ट में बताएंगे कि इतने का हमने सेल कर दिया, और सेल भी नहीं बताएगा आपको, क्लोजिंग बता देगा या ओपनिंग और क्लोजिंग बता देगा, तो आपको कैलकुलेट करना होगा। क्योंकि अगर मैं सेल्स यूनिट की बात करूं तो क्या होता है sir, sales, sales is equal to आपका ओपनिंग स्टॉक प्लस में परचेज माइनस क्लोजिंग, ये होता है हमारा। यानी ओपनिंग ओपनिंग, ये सारे यूनिट है, अमाउंट मत समझना, हमारे कॉस्टिंग में ना यूनिट पे चलता है। तो आप इस फॉर्मूले को पुट करके कुछ भी निकाल सकते हैं। किसी को कोई डाउट है तो बताइए, किसी को डाउट तो बताएं, फिर अगले टॉपिक पे चले। अमाउंट गलत है, इशूड वाला क्या गलत है बता, फिफ्टी, अच्छा इसको पाँच सौ काटते हैं, नहीं कितना आएगा ये बताओ, कितना आएगा, पचास पचपन, ठीक है। अब इसका भाई कौन कर रहा है ऐसी कैलकुलेशन, ये बताओ, ये बताओ ये कितना आएगा? ये पांच लाख। चलिए चलिए ठीक हो गया। किसी को कोई समस्या, कोई दिक्कत समझ में आ रहा है? आपकी किताब के जो भी क्वेश्चन है मैं अलग से पीडीएफ बना के दे दूंगा, और ये वाला मैंने नोट करने का आपको समय नहीं दिया, तो मैं आप सभी को ये वाला जो है पीडीएफ भेजूंगा, जो कि आप पीडीएफ से क्या कर पाओगे, इसको नोट कर, नोट नहीं करोगे तो मजा नहीं आएगा इसमें, ठीक है।